तो आज की वीडियो में हम किस तरीके से पॉलीकीट्स के अंदर फिल्टर फीडिंग की प्रोसेस होती है उसे देखने वाले हैं, क्योंकि एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत सिंपल टॉपिक है। एक बार समझ लेंगे, हमारी कहानी क्लियर हो जाएगी। इसके अलावा हमें मोलस्क में और इकेनोडर्मेटा जो एक इसकी एक अन्य साथी है, समझ लीजिए कि उनका भी हमें इसी तरीके से फिल्टर फीडिंग की प्रोसेस उसमें किस तरीके से होती है उन्हें भी देखना है। तो इकेनोडर्मेटा को भी क्लियर करना है, साथ ही साथ मोलस्क को भी क्लियर करना है। तो सबसे पहले हम बात पॉलीकेटा की करते हैं या पॉलीकीट्स की करते हैं। पहले हम इसे क्लियर करेंगे, इसमें समझेंगे किस तरीके से फिल्टर फीडिंग की प्रोसेस होती है, उसके बाद हम आगे के टॉपिक पे बढ़ेंगे। बात की जाए पिछली वीडियो में, पिछली वीडियो में अब तक हमने Lower Metazoans के अंदर किस तरीके से फीडिंग और Digestion की प्रोसेस होती है वो हमने क्लियर कर लिया है। प्लेलिस्ट में जाके आप वीडियो देख सकते हैं। और अगर अब तक आपने बेल आइकॉन नहीं ऑन किया है तो ऑन कर लीजिएगा, छोटी सी रिक्वेस्ट है। और छोटा सा रिक्वेस्ट ये भी है कि वीडियो को लाइव देखा करिए, डाउनलोड करके मत देखा करिए। अब आइए अब बात करते हैं कि किस तरीके से पॉलीकेट्स के अंदर फिल्टर फीडिंग होती है। सबसे पहले तो बात करें कि ये फिल्टर फीडिंग क्या है, पहले ये समझिए। वैसे तो मैंने इस टर्म को पहले भी एक्सप्लेन किया है कि किस तरीके से किसके बेस पे मॉर्टन ने इसे क्लासिफाइड किया था, वहाँ पे उसे कई प्रकार में बांटा था कि जो जिस प्रकार के फूड को ग्रहण करते हैं, ऑब्टेन करते हैं, उसके बेसिस पे कई टाइप्स में बांटा था। उसमें से ही एक आपका फिल्टर फीडिंग भी था जो मैंने आपको बता दिया है। लेकिन एक बार फिर से आज हम इसे छोटे में समझने की कोशिश करते हैं। फिल्टर फीडिंग से नाम से समझ में आ रहा है कि ये कुछ फिल्टर करके खाता होगा। तो सिंपल सी बात है, ये पानी में रहने वाले जो भी आपके ऑर्गेनिक मटेरियल्स मिल जाएं या इनऑर्गेनिक मटेरियल मिल जाए उनको, या उसमें रहने वाले जो बहुत माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं उन सभी को ये फिल्टर करता है, यानी कि पानी को अपने अंदर एक्सेप्ट करता है और उसमें प्रेजेंट जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म या आपका जो ऑर्गेनिक डेब्रिस होता है, यानी कि जो ऑर्गेनिक कार्बनिक कचरा होता है या इन अकार्बनिक कचरा है, उनसे अपने लिए वो फूड को ऑब्टेन करता है। उसी पानी को फिल्टर करके उसमें प्रेजेंट माइक्रो ऑर्गेनिज्म या किसी भी प्रकार का जो अन्य फूड पार्टिकल है उनको ऑब्टेन करके अपने लिए फूड ग्रहण करता है। तो मेरे इतने सारे एक्सप्लेनेशन से आप एक चीज़ तो समझ ही गए होंगे कि एक तरीके से ये इकोसिस्टम को बैलेंस करने का या इकोसिस्टम को साफ करने का भी काम कर रहा है। अगर पानी एक तरीके से गंदा है, उसमें आपके कार्बनिक पदार्थ मिले हुए हैं, अकार्बनिक पदार्थ मिले हुए हैं या बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म आपके मिले हुए हैं, और पानी को एक तरीके से प्योर करने का काम करते हैं, उसको साफ करने का काम करते हैं, उनमें से ही एक आपके पॉलीकीट्स हैं, या आप कह सकते हैं कि ऐसे ऑर्गेनिज्म जो फिल्टर फीडिंग के ऊपर जीते हैं या फिल्टर फीडिंग की प्रोसेस करते हैं, ऐसे ऑर्गेनिज्म को हम क्या कहते हैं, हम इकोसिस्टम इंजीनियर्स के भी नाम से जानते हैं। उसका रीज़न ये है या वाटर प्योरीफायर इंजीनियर्स के भी नाम से जानते हैं। उसका रीज़न ये है क्योंकि ये पानी को साफ़ करने में या एक तरीके से आप कह सकते हैं कि इकोसिस्टम को क्लीन करने में एक बहुत बड़ा अपना योगदान प्ले कर रहे हैं, अपने आप को कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। अब ऐसे में ऐसा भी हो सकता है कि कोई महानुभाव बीच में आए हों, पीछे की वीडियो ना देखे हों, तो ऐसे इंसान ये पूछ सकते हैं, ये कह सकते हैं कि ये फ़िल्टर फीडिंग क्या है। देखिए ऐसे समझिए, हर ऑर्गेनिज्म का अपना एक बिहेवियर होता है जिसके बेसिस पे वो फूड को कंज्यूम करता है, ठीक है, और उसी फीडिंग मेथड के थ्रू वो अपने लिए न्यूट्रिशन, मिनरल्स या अपने सर्वाइवल के लिए वो खाने को एब्जॉर्ब करता है, यानी कि खाने को ऑब्टेन करता है। तो ये जो जिस मेथड के थ्रू ये खाना को फीड करते हैं वही उसी का एक टाइप है, क्या उसी का एक टाइप है आपका फिल्टर फीडर्स, ठीक है। उसके अलावा भी मैंने आपको बताया था फ्लूइड फीडर्स होते हैं या कुछ ओमनीवोरस होते हैं, कुछ कार्निवोरस होते हैं। तो ये सब क्या है, ये सब उसी फीडिंग मेथड को बता रहे हैं कि वो किस तरीके के फूड को ऑब्टेन कर रहे हैं। उसमें से ही एक टाइप क्या था आपका फिल्टर फीडर्स है। और फिल्टर फीडर्स का मतलब ये हो जाता है जो मैंने आपको पीछे बताया कि पानी से वो पानी में जो भी आपके माइक्रो ऑर्गेनिज्म या जो भी आपका कचरा या जो भी फूड पार्टिकल्स है उसको ऑब्टेन करके वो जीवित रहते हैं या सर्वाइवल करते हैं। तो अगर फिल्टर फीडर्स को डिफाइन करना हो तो आप ऐसे कह सकते हैं कि filter feedings means the food which is suspended in a water in strained और filtered from water and eaten, this process is known as a filter feeding. यानी कि वही चीज़ मैंने जो आपको बताई कि जो भी फूड का पार्टिकल है जो पानी में मिला हुआ है, सस्पेंडेड है, घुला हुआ है, उसको स्ट्रेन करना या वही कह लीजिए कि उसको फिल्टर करके पानी से और उसको खाना ही क्या है, इसी प्रोसेस को ही हम फिल्टर फीडिंग्स के नाम से जानते हैं। जो मैंने आपको चीज़ें बहुत आसानी से एक्सप्लेन की है, कोई नई बात नहीं है। तो यहीं पर फिल्टर फीडिंग की कहानी खत्म। अब आप बात समझनी है, आपको ये समझना है कि ये पॉलीकीट्स कहाँ से आ गया, ये जो पॉलीकीट्स है ये क्या कहीं अचानक से टपक गया है या ये किसी फाइलम से बिलोंग करता है और यहाँ पे आया है। तो समझिए कि ये पॉलीकीट्स किससे बिलोंग करता है, कहाँ से आया है, पहले ये समझना जरूरी है, वरना मन में डाउट रह जाता है तो कोई ना कोई दिक्कत हो ही जाती है। डाउट हम रहने नहीं देना चाहता, इसलिए आइए देखिए। तो पॉलीकेटा आपका एनिलीडा फाइलम से बिलोंग करता है। ऐसे समझिए एनिलीडा फाइलम को मेनली या मेजरली आप कह सकते हैं फोर कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, ठीक है। कौन कौन सा? पॉलीकीटा, ओलिगोकीटा, हेरोडीना और आरके एनिलीडा, ठीक है। इन चार मेजर कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। उन्हीं की एक कैटेगरी पॉलीकीट्स या पॉलीकेटा है, जिसे हमें देखना है किस तरीके से इसके अंदर पॉलीकेटा के अंदर फिल्टर फीडिंग की प्रोसेस होती है। आइए हम समझ लेते हैं। अब इसी पॉलीकेटा के ये सब कुछ एग्जाम्पल्स हैं, जिसमें से एक का नाम आपका नेरिस है, जिसे हम देखने वाले हैं, समझने वाले हैं कि इसके अंदर किस तरीके से फिल्टर फीडिंग की प्रोसेस होती है। बाकी इसके अन्य एग्जाम्पल भी आपको सामने देख रहे हैं, आप पढ़ सकते हैं बिल्कुल भी। चलिए अब देखते हैं किस तरीके से फिल्टर फीडिंग की प्रोसेस पॉलीकीटा के अंदर या नेरिस के अंतर्गत होती है। तो ये है आपका नेरिस का स्ट्रक्चर, ठीक है। आप देख सकते हैं किस तरीके से ये जो नेरिस है वो यू जैसी आकृति बनाकर, एक तरीके से आप कह सकते हैं बिल बनाकर, यू जैसे शेप में बोरो बनाकर, बिल बनाकर उसी में ये नेरिस रहते हैं, ठीक है। बाद में क्या करते हैं कि इसके अंदर आने के बाद इसकी जो ऊपरी पार्ट है जहाँ से अंदर आप बिल बनाया हुआ है उसके ऊपर एक म्यूकस की कवरिंग बना देते हैं, जिसके थ्रू खाना आकर उससे सट जाता है, चिपक जाता है और धीमे धीमे आप कह सकते हैं कि एक तरीके से वो जो म्यूकस की कवर बनाते हैं, एक तरीके से वो जाली बनाते हैं, जिससे फूड के जो पार्टिकल होते हैं वो छन छन के इसके अंदर आते हैं और ये अपना जो भी फीड वीड करना है वो करता है। ये सब बात की बात है, पहले समझिए। तो ये इस तरीके के यू जैसी आकृति में आपके नेरिस जो हैं वो रहते हैं। और समझिए इनके अंदर वही टेंटिकल्स पाए जाते हैं, जिस तरीके से अभी हमने पिछली वीडियो में देखा था वैसे ही इनके अंदर टेंटिकल्स पाए जाते हैं, जिसकी सहायता से वो फूड को कैप्चर करते हैं, फूड को पकड़ते हैं और उसके बाद धीमे धीमे उसको अपने मुंह में डालते हैं, यानी कि अपने ओरल कैविटी या माउथ तक ले आते हैं। क्योंकि इसके अंदर भी एक पूरा कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम पाया जाता है। कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम का क्या मतलब होता है, पहले इसे समझिए। कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम का सिंपल सा मतलब ये समझिए, अगर कोई ऑर्गेनिज्म है उसके अंदर माउथ भी पाया जा रहा है और उसके अंदर एनस भी पाया जा रहा है, यानी कि जो खाना वो खा रहा है उसके खाने और निकालने, यानी कि आप एक तरीके से बाथरूम कह लीजिए, तो उन दोनों चीज़ों के लिए अलग-अलग अपना सेपरेट ऑर्गन है, सेपरेट चीज़ें हैं, तब आप उसे कहेंगे कि एक कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम उस ऑर्गेनिज्म के पास है। लेकिन अगर सिर्फ उसकी बॉडी में सिंगल होल है या मतलब सिंगल एक जगह है जहां से वो खाना खा भी सकता है और वहीं से निकालेगा भी, तब आप कहेंगे कि इसके अंदर कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं प्रेजेंट है। तो यही चीज़ देखिए यहाँ पे सिंपल से इंग्लिश में लिखी गई है, थोड़ा पढ़ के समझा देता हूँ, ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगी आपको चीज़ें।
देखिए प्यार से समझिएगा, a digestive system is said to complete when an organism has separate openings for entry of food and exit of wastage. In animals these openings are the mouth and the anus. यानी कि एक कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम हम तब कहते हैं जब किसी ऑर्गेनिज्म के अंदर फूड की एंट्री के लिए एक सेपरेट ओपनिंग हो और जो फूड के डाइजेशन होने के बाद जो आपके अकार्बनिक और जो आपके इनडाइजेस्टेड फूड बचते हैं या जो कह लीजिए एक तरीके से अपचित भोजन है वो वेस्टेज के रूप में बाहर निकलने के लिए एक अलग ओपनिंग हो। इस तरीके के एनिमल्स में जो डाइजेस्टिव सिस्टम पाया जाता है उसे हम कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम के नाम से जानते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे एनिमल्स को ही ले लीजिए, एनिमल्स के अंदर माउथ एक अलग ओपनिंग होती है और आपकी एनस एक अलग ओपनिंग होती है जिसके थ्रू हम बाथरूम जाते हैं। तो सिंपल सी बात है, कहानी खत्म। तो मोटी मोटा आपने बस एक वर्ड में से ऐसे समझना है कि अगर कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम की बात आएगी तो इसकी सिंपल सी बात है कि खाने के लिए एक अलग ओपनिंग होगी और उसको निकालने के लिए एक अलग ओपनिंग होगी। कहानी खत्म, काहे का फालतू को बकवास करना। और सुनिए, इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम का मतलब ये होता है कि ऐसे ऑर्गेनिज्म के अंदर खाने के लिए भी वही ओपनिंग है और उसको निकालने के लिए भी वही ओपनिंग है, यानी कि सिंगल ओपनिंग उनके अंतर्गत होती है, जैसे कि अभी हमने हाइड्रा में देखा था। तो चीज़ें सिंपल हैं, बहुत आसानी है, तो आप समझ गए। आप इतना समझ चुके हैं कि ये जो आपका नेरिस है इसके अंदर कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम पाया जाता है। इसके अंदर भी उसी तरीके से माउथ है, बकल कैविटी है, आपकी फेरिंग्स है, ईसोफेगस है, आपका स्मॉल इंटेस्टाइन है, कुछ ग्लैंड्स हैं, तो सारी चीज़ें वैसी ही हैं, ठीक है। अब आइए देखिए, तो हमने आपको पहले ही बताया था जी कि जो आपका ये नेरिस है वो कहाँ पे रहता है, वो बिल बना के, यू शेप में बिल बना के वहाँ पर रहता है। उनके पास टेंटिकल्स होते हैं और आपको पता ही है कि नेरिस फिल्टर फीडिंग करते हैं, यानी कि जो वाटर में प्रेजेंट जो भी ऑर्गेनिज्म, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जो भी क्रस्टेशियन, स्मॉल क्रस्टेशियन जो भी मिल जाते हैं उन सभी को फीड करके अपना रहते हैं, पानी में से छान कर खाते हैं, इसी वजह से ये फिल्टर फीडिंग वाले होते हैं। सिंपल सी बात है, ये चीज़ भी आप समझ चुके हैं, ठीक है। और ये रही इनके चीज़ें, थोड़ा चित्र के बारे में अच्छे से समझ लीजिए, फिर हम आपको आगे बताते हैं। तो ये जो आपको यू जैसा फिगर दिख रहा है, ये यू जैसे फिगर ये पानी के अंदर ही इस तरीके से बोरो बनाकर, इस तरीके से बिल बनाकर, यू के शेप में बिल बनाकर रहते हैं, ठीक है, इसी के अंदर रहते हैं। जो इसका ऊपरी पार्ट है वहाँ पे ये एक म्यूकस की लेयर बना देते हैं, एक तरीके से टेम्पोररी लाइन बना देते हैं। टेम्पोररी, परमानेंट नहीं है, यानी कि फिक्स नहीं है, एक टेम्पोररी लाइन बना देते हैं जो एक तरीके से जाली का काम करती है। नेट देखें ना, नेट जिनमें से कुछ कुछ चीज़ें आप गुजर जाते हैं, आपकी पानी गुजर जाए लेकिन जो आपके फूड पार्टिकल है वो टंग जाए, ऐसे ही समझिए कि ये जो म्यूकस की एक लेयर बनाता है उसमें से आपका पानी गुजर जाता है। तो जब पानी आता है तो पानी तो उसमें से गुजर जाता है, लेकिन जो फूड के पार्टिकल हैं यानी कि जो आपके जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है या जो आपके शिकार होते हैं, जो स्मॉल क्रस्टेशियंस हैं, वॉर्म हैं या किसी जीव का लार्वा है, वो सब आके उसी के ऊपर टंग जाते हैं, वो उनमें से पास नहीं हो पाते। और जाली बहुत ही महीन होती है, इसे समझिए, उसमें से सिर्फ पानी पास हो पाता है, बाकी सब चीज़ें वहीं पे टंग जाती है। तो ये उसी के अंदर वहीं पे होता है। तो ये अपने टेंटिकल्स के सहारे, ये जो इनके अंदर टेंटिकल्स निकले हुए हैं उसके सहारे वो वहाँ पे फंसी चीज़ों को देखता है और जो भी उसमें से उसके खाने लायक की चीज़ें होती हैं उनको टेंटिकल्स के थ्रू पकड़ के आराम से धीरे से अपने मुंह में रख लेता है, यानी कि अपना उसे खा लेता है। तो इस तरीके से ये फिल्टर फीडिंग करता है, क्योंकि ये पानी के नीचे जो डूबे हुए फूड के पार्टिकल होते हैं उनको ही ये यूज करता है, उनको ही ये फीड करता है। कैसे करता है वो चीज़ समझ में आ गई, क्योंकि पानी के नीचे इस तरीके से ये होल बनाकर रहता है, होल के ऊपर आपकी म्यूकस की एक लेयर बना देता है। जो म्यूकस की लेयर होती है वो इस तरीके की होती है कि समझ लीजिए एक तरीके से जाली के समान काम करती है और साथ ही साथ प्रोटेक्शन का भी काम करती है, लेकिन जाली के समान काम करती है और पानी उस जाली में से गुजर जाता है। तो जब पानी गुजरता है तो उसके साथ साथ फूड के पार्टिकल या जो आप कह सकते हैं जो नेरिस खाता है उसके जो प्रे कह लीजिए, यानी कि जो उसका शिकार है वो भी उसमें आके फंस जाता है। पानी गुजर जाता है लेकिन उसका शिकार वहीं पे फंसा रहता है। फिर उसके बाद ये जो नेरिस है वो अपने टेंटिकल्स के थ्रू वहाँ से अपने शिकार को पकड़ के अपना फीड कर लेता है। तो इसी वजह से ये फिल्टर फीडिंग है, क्योंकि ये पानी को छान के अपने लिए भोजन ऑब्टेन कर रहा है। यही सिंपल सी बात है। उम्मीद करता हूँ पूरी टॉपिक क्लियरली समझ चुके हैं। तो इस तरीके से उसने फीड कर लिया। अब इसके अंदर किस तरीके से Digestion की प्रोसेस होती है वो भी समझ लीजिए। बहुत सिंपल सा टॉपिक है, आसानी से समझ में आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ कोई डाउट नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होना चाहिए। बाकी मैंने सारी चीज़ें आपके सामने लिख दी है, ऐसा कुछ भी नहीं है जो आपको ना समझ में आए, आप वहाँ से देख लीजिएगा। आप थोड़ा सा बात करते हैं कि इसके Digestion में क्या-क्या होता है। जब ये फूड आ जाता है, आपको मैंने बताया था कि इसमें एक कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम है। कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम क्यों है? क्योंकि इसमें खाने के रास्ते अलग और उसको निकालने के रास्ते अलग हैं, यानी कि इसके अंदर दो ओपनिंग पाई जाती है, ठीक है, एक, एक ओपनिंग माउथ और एक ओपनिंग एनस, वो आपको समझ में आ गया। अब ये माउथ से होता हुआ ओइसोफेगस से होता हुआ कहाँ चला जाएगा, ये इसके पेट में आएगा, इसके स्टमक में आएगा। अब यहाँ पे स्टमक तो ऐसा कुछ खास होता नहीं है, तो आप समझिए कि इसके इंटेस्टाइन में आएगा और वहाँ पे इसका ग्लैंड्स के थ्रू कुछ, अ, एंजाइम्स आएंगे जो इसके Digestion में हेल्प करेंगे। उसके बाद डाइजेस्ट होने के बाद ये एनस के थ्रू बाहर निकल जाएगा। जो भी आपका इनडाइजेस्टेड फूड होगा वो यहाँ से एनस के थ्रू बाहर निकल जाएगा। एक बार इसे भी फिगर के माध्यम से समझ लीजिए।
तो देखिए नेरिस की जो बॉडी है उसको समझिए कि तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। एक सबसे ऊपरी पार्ट यानी कि फोरगट वाला पार्ट, फिर बीच वाला पार्ट यानी कि मिडगट, और सबसे नीचे वाले पार्ट को कहते हैं हिंड गट। ठीक है, अब इनका अपना अपना नाम है। जैसे फोरगट वाले पार्ट को स्टोमोडियम कहा जाता है, मिडगट वाले पार्ट को मेजेंटेरोन कहा जाता है, और जो सबसे नीचे वाला पार्ट है यानी कि हिंडगट वाला पार्ट है उसको प्रोक्टोडियम कहा जाता है। तो इसे हम चाहे तो फोरगट, मिडगट या आपके हिंडगट के भी नाम से जानते हैं, या इनके अपने पर्सनल नाम जो हैं स्टोमोडियम, मेजेंटेरॉन और प्रोक्टोडेरॉन के भी नाम से जानते हैं। इनके तीन पार्ट्स में इनकी बॉडी डिवाइडेड है। जो आपका फोरगट वाला पार्ट है इसके अंतर्गत आपका माउथ, बक्कल कैविटी और आपका फेरिंग्स आता है। मिडगट वाले पार्ट में क्या ही हो जाता है, वही आपका ओइसोफेगस, और जो आपका ओइसोफेगस ग्लैंड है वो आ जाएगी, आपका स्टोमक आ जाएगा और आपका इंटेस्टाइन आ जाएगा। और हिंडगट वाले पार्ट में आपका कह लीजिए रेक्टम और आपका एनस आ जाएगा। तो इस तरीके से इन तीन पार्ट में आपकी कहानी खत्म हो जाएगी। अब जरा सा इनके बारे में एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ, थोड़ा सा समझ लीजिए, आपके लिए आसानी हो जाएगी। तो देखिए वही सब चीज़ें लिखी हैं। The foregut includes the mouth, buccal cavity and pharynx, यानी कि फोरगट के अंतर्गत ये ये पार्ट आते हैं, मैंने आपको बता ही दिया। ये आपका पेरिस्टोमियम है, इसी के वेंट्रल साइड में आप कह सकते हैं फ्रंट साइड में ही आपका माउथ होता है, वो भी चीज़ आपको पता है। माउथ के अंदर ही आपकी बक्कल कैविटी होती है। बक्कल कैविटी का मतलब वो जो टीथ वाला पार्ट होता है, जो दांत वाला पार्ट होता है वही, तो इसी के अंदर आपका टीथ या आप कह सकते हैं डेंटिकल वाले पार्ट अरेंज रहते हैं। ठीक, इससे ही जस्ट नीचे आपका फेरिंग्स होता है, कोई नई बात नहीं है। ऐसे ही हमारे अंदर भी है, इसीलिए मैं इतना मतलब आराम से बता रहा कि कोई नई बात नहीं है। इसी तरीके से माउथ है, बक्कल कैविटी है, फिर फेरिंग्स आता है और फेरिंग्स के बाद लैरिंग्स कहते हैं, उसके बाद हमारा ओइसोफेगस आ जाता है। सेम कंडीशन वैसे ही यहाँ पे भी है, इसीलिए कोई नई बात नहीं है। तो जो आपका फेरिंग्स होता है वो क्यूटिकल से लाइन होता है, ठीक है। वो आपका क्यूटिकल से एक तरीके से समझ लीजिए, जो उसकी फेरिंग्स की जो सरफेस होती है वो क्यूटिकल से पूरी तरीके से घिरी रहती है, पूरी तरीके से उससे लाइन रहती है, ठीक है। तो ये था आपका फेरिंग्स तक का कार्ड। फेरिंग्स के जस्ट पीछे ही आपका ओइसोफेगस होता है, कोई नई बात नहीं है, उसके बारे में भी समझिए। आज पता नहीं क्यों मन ही नहीं लग रहा, बड़ा उदास सा लग रहा है। स्टार्टिंग में जब वीडियो मैंने शुरू की थी तब तो मैं चार्जअप था, पता नहीं कैसा अजीब सा लग रहा। ठीक है, कोशिश करता हूँ ये वीडियो कैसे भी कंप्लीट कर दूँ।
तो ओइसोफेगस और स्टमक वाला और ये जो इंटेस्टाइन वाला पार्ट है वो मिडगट के अंतर्गत आता है, तो मैंने उस बेसिस पे आपको बता ही दिया था। तो फेरिंग्स के जस्ट पीछे ही आपका ओइसोफेगस होता है, जो कि एक छोटी नली समझ लीजिए, एक शॉर्ट ट्यूब है जो आपका पांच पार्ट्स में सेगमेंटेड होता है या पांच पार्ट में डिवाइड होता है, आप ऐसे कह सकते हैं। और इसी ओइसोफेगस के जस्ट आगे ही आपका यहाँ पे ट्रू स्टोमक तो नहीं होता है, यहाँ पे एक तरीके से समझिए कि फॉल्स स्टोमक होता है, ठीक है। सही सही आपका एक क्लियर स्टोमक नहीं होता है, ऐसे आप ऐसे समझिए कि यहाँ पे ट्रू स्टोमक नहीं होता है, फॉल्स स्टोमक होता है, और वो फॉल्स स्टोमक उसके बाद आपका इंटेस्टाइन होता है, ठीक है। तो यही चीज़ें यहाँ पे प्रेजेंट रहती है और इसके जस्ट बगल में ईसोफेगल आपका ग्लैंड्स होता है। जो भी खाना आता है वो यहाँ पे डाइजेस्ट होता है, जो भी ईसोफेगल ग्लैंड है उससे डाइजेस्टिव जूस आता है, वो डाइजेस्टिव जूस की हेल्प से इसमें खाना डाइजेस्ट होता है। खाना डाइजेस्ट होने के बाद जो अनडाइजेस्टेड फूड होता है वो धीरे से रेक्टम में भेज दिया जाता है और रेक्टम के बाद वहाँ से वो फिर धीमे से एनस के थ्रू वहाँ से बाहर हो जाता है। तो यही सिंपल सी प्रोसेस थी नेरिस की, जैसे इंसानों के अंतर्गत होती है उसी तरीके से इसमें भी है, कोई नई चीज़ नहीं है, इसलिए उतना खास ध्यान भी देने की ज़रूरत नहीं है और ना ही आपको बहुत ज़्यादा समझाने की ज़रूरत है। लगभग लगभग हमारे जैसा ही हाल है, बस फ़र्क यह है कि हमारे अंदर ट्रू स्टोमक पाया जाता है, इसमें ट्रू स्टोमक नहीं पाया जाता है। इतनी सी सिंपल सी बात थी। बाकी इनमें भी जो खाना है वो पेरिस्टालिसिस मोशन की ही वजह से खाना इंटेस्टाइन में आगे की तरफ बढ़ता है, जिस तरीके से हमारे अंदर पेरिस्टालिसिस मोशन होता है वो मैंने आपको चीज़ें पहले ही बता दी है, पीछे की सारी वीडियो में यही तो समझाता रहा हूँ। तो उम्मीद करता हूँ इस तरीके से आपकी डाइजेशन और फीडिंग की किस तरीके से फिल्टर फीडिंग की प्रोसेस में क्या-क्या पार्ट को इन्वॉल्व करके आपके जो पॉलीकीट्स हैं वो, आ, फिल्टर फीडिंग करते हैं, वो सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा, और अगर अब तक आपने बेल आइकॉन नहीं ऑन किया है तो ऑन कर लीजिएगा, ठीक है। टाटा बाय बाय। बाकी कोई गलती वलती हो गई हो, थोड़ा एनर्जी डाउन अप हो गया हो तो उसके लिए माफ़ कर दीजिएगा। आज पता नहीं काहे लिए स्टार्टिंग में तो ठीक था, ये बीच में मन ख़राब पता नहीं कैसे हो गया, कुछ हो गया है भगवान जाने।